हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं Deepika kushwaha आज आपको हैंडल bag बनाना बताऊंगी। ये देखो, मैंने कपड़े पे फोम लगा के रेडी कर लिया है इसको। ये पंद्रह इंची की इसकी चौड़ाई है, छब्बीस इंची की लंबाई है इसकी। इसे हम दो फोल्ड में रखेंगे कपड़े को। ये देखो, मैंने दो फोल्ड में कर लिया है। ये देखो, मैंने दो फोल्ड में रख लिया है कपड़े को। ये ढाई इंची का निशान लगा रही हूँ मैं। इधर साइड भी मैंने ढाई इंची का निशान लगाया है। दोनों साइड से मैंने ढाई ढाई इंची का निशान लगा लिया है। ये देखो, सेम ऐसे बॉक्स में इधर बना लूँगी, ढाई ढाई इंची का ही दोनों साइड सेम बॉक्स बना लूँगी मैं। अब जैसे ये मैंने निशान लगाया है वैसे ही मैं इसकी कटिंग कर दूँगी। अब ये देखो, दोनों साइड से मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब हमें ऊपर की साइड से चार चार इंची का निशान लगाना है। ये ये देखो, दोनों साइड लगा रही हूँ मैं निशान। अब इसे हम चार बार में फोल्ड कर दिया है मैंने। देखो, ये मैंने चार बार फोल्ड कर दिया है। और ऊपर की साइड से मैंने दो इंची का निशान लगाया है। अब जो चार का निशान लगाया था इस तरीके से हम bag में गुलाई दे देंगे। ये देखो, मैंने जो निशान लगाया है वैसे ही मैं इसकी अब कटिंग कर दूंगी। ये देखो, मैंने कटिंग कर दी है। अब मैंने ऊपर की साइड से साढ़े तीन इंची का निशान लगाया है। अब मैंने एक इंची का निशान लगाया है ऊपर की साइड को। अब लंबाई इसकी मैंने डेढ़ इंची की ली है। अब इस तरीके से इसमें मैं गुलाई दे दूंगी। ये हैंडल है bag को पकड़ने के लिए। तो ये देखो, मैंने कटिंग कर दी है हैंडल की भी। ये देखो, bag ki cutting हमारी हो चुकी है। अब इस पर हम पाइपिंग लगाएंगे bag में। तो ये देखो, पाइपिंग की चौड़ाई है ढाई इंची की, और जहाँ से मैंने bag को गुलाई दी है वहीं से मैं दो फोल्ड में लगा रही हूँ। ये मैंने देखो कपड़े को दो फोल्ड में रख लिया है और नीचे की साइड से मैं इसे दबाया है और ऊपर की साइड को मैं फोल्ड कर दूँगी। इस तरीके से क्या है, पाइपिंग बहुत अच्छी आती है और फिनिशिंग भी आती है पाइपिंग में।
तो ये देखो एक साइड मैंने लगा ली है और दूसरी साइड भी सेम तरीके से ही लगाऊंगी। तो ये देखो दोनों साइड मैंने लगा ली है। अब ये मैंने एक और पट्टी ली है, इसे हैंडल में लगाएंगे हम। ये देखो इस तरीके से फोल्ड करनी है। अब ये मैं इसका जैसे मैंने गुलाई दी थी इसकी हैंडल की, वैसे ही मैं इसको शेप दूंगी। तो ये देखो अब मैं अंदर की साइड को फोल्ड करके ऊपर की साइड फोल्ड करूंगी। अब ये सीधे की तरफ फोल्ड करने से बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है इसकी। ये देखो कितनी फिनिशिंग के साथ कितना अच्छा हैंडल लगा है इसमें। ऐसे ही सेम इसको लगाऊंगी मैं हैंडल को दूसरे को भी। ये देखो दोनों साइड मैंने लगा लिया है हैंडल को कपड़ा। अब इसे हम उल्टा करके अब सीधी सिलाई लगानी है हमें दोनों साइड से। ये देखो दोनों साइड मैंने सिलाई लगा ली है। अब इस चीज़ को हम देखो इस तरीके से मिला के इसमें सिलाई लगाएंगे। ये कॉर्नर में मिला लूँगी और फिर सीधी सिलाई लगा दूँगी। दोनों साइड सेम तरीके से ही सिलाई लगानी है। तो ये देखो मैंने सिलाई लगा ली है दोनों साइड पे। अब मैं आपको ये bag सीधा करके दिखाऊंगी। तो ये देखो bag हमारा रेडी हो चुका है। कितना अच्छा इसका नीचे का तलवा आया है bag का, चौड़ा है। इस तरीके से bag लुक बनाओ तो बहुत अच्छा बनेगा। आप बना के देखना, बहुत प्यारा bag लग रहा है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें।